अगर देश के किसानों की हालत नहीं स्थरी तो आने वाला कल अंधिरे में खो जाएगा ये मप देखना के अत्याचारी कौन है याद रखना जिन्दा कौमें पांस साल तक कभी इंतिजार नहीं करते विरोध प्रदर्शन हमारा हक है ये वरोध प्रदर हमारे संबेदाने कदिकार है और देख लीजे कि सब कुछ शान्ती पूर्ट तरीके से हो रहा है दायर साहाब कसम से कह रहे है एक नंबर का अपबल धर्जे का कजब का पहलवान है उम्मुलायमवाद पिछा के चाटले साली के और बंद करो उसका अपूर्ट गार्जे जेजे गार हो रही है नोटों की माला पहनाए जारी है तुम्रे मुलायमवाद लग रहे ना बिलकुल पहलवान के लगाए बस एक मौकल की तलाश में हूँ न अथुराम जी दुनिया को बता देंगे के सरकार कैसे और किस के लिए चलाई जाती है अज के बाद दंगल नहीं राजजीती की कुष्टी होगी ताजा तूफान है सही दिशा मिल गई तो बड़े-बड़े खेमे को खाड़ फेकेगा एक बात याद रखना शिफ नाने अखाड़ा बदला है दंगल नहीं छोड़ा इमर्जिंसी की सारी तैयारिया हो चुकी है राजनीते में दाओं पेश जरूरी जरूर होती है लेकिन सम्वीधां के संखिलवार करने का किसी को कोई अधिखार नहीं है यह चोटे बड़े जित्ते भी ओपोजिशन लीडर्स है ना जस्ट पो तेम जाइन बास अस सून अस पॉसमल जिंगार यह शोरों में बतल सकती है उचादो सबको पार्टी बनाना और पार्टी चलाना बहुत मुश्किल है हम महभारत के अर्जुन है और होसली का दूसरा नम मुलायम सिंह यादो उत्तर प्रदेश हाथ से निकल गया तक रहो है तो वह हुजूल की हक की जिन्दा को में पाक सामसा के इंदिजार कभी नहीं करती मेरा दू कहता है के यह मुलायम आने वाले समय में मुलायम नहीं रहेगा लोग निता जी के नाम सो जानेगे इसे